नया साल बस आने को है, इससे पहले ही ढोल नगाड़ों के साथ महंगाई का ऐलान हो गया है। अगर आप कार खरीदने की Planning कर रहे हैं तो कुछ पैसे और जुटा लीजिए, क्योंकि एक January से सभी बड़ी कंपनियां कीमतों में बढ़ोतरी कर रही हैं। कीमतें बढ़ाने की घोषणा करने वाली कंपनियों में Maruti, टाटा मोटर्स, महिंद्रा, ऑडी और मर्सिडीज बेंज जैसी बड़ी कंपनियां शामिल हैं। इससे पहले त्योहारी सीजन में भी कार कंपनियां अपने चुनिंदा Models की कीमतें बढ़ा चुकी हैं। कीमतें बढ़ने से जुड़ी सबसे बड़ी घोषणा सबसे बड़ी कंपनी Maruti की ओर से आई है। भारतीय बाजार में 50% से ज्यादा हिस्सेदारी रखने वाली Maruti की कारें एक January से महंगी होने जा रही हैं। इसमें सबसे सस्ती Maruti ऑल्टो से लेकर सबसे महंगी कार इन्विक्टो भी शामिल है। बीते एक साल में Maruti की ये तीसरी बढ़ोतरी है, तीसरी वृद्धि है। इससे पहले Maruti ने एक January 2023 को 2.4% की बढ़ोतरी की थी। इसके बाद एक अप्रैल 2023 को भी कारों की कीमतों में 0.8% वृद्धि हो चुकी है। Maruti का कहना है कि कंपनी बढ़ी हुई इनपुट लागत के कारण मजबूरी में कीमतें बढ़ा रही है। कीमतें बढ़ाने वालों में Maruti अकेली नहीं है, टाटा मोटर्स भी कीमतें बढ़ाने का ऐलान कर चुके हैं। यहाँ कंपनी सिर्फ पेट्रोल या डीजल कारों में ही नहीं बल्कि इलेक्ट्रिक वाहनों के दाम भी बढ़ाने जा रही है। फिलहाल कंपनी ने ये नहीं बताया है कि कीमतों में बढ़ोतरी कितनी होगी। टाटा के अलावा बात कर लेते हैं एक और घरेलू कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा की। ये कंपनी भी दाम बढ़ाने जा रही है। कंपनी जल्द ही नई कीमतों की घोषणा करेगी। तीन महीने के अंदर महिंद्रा की ये दूसरी बार बड़ी वृद्धि होगी। इससे पहले अक्टूबर में भी कंपनी ने कीमतों में बढ़ोतरी की थी। एक अक्टूबर से महिंद्रा ने अपनी सबसे ज्यादा बिकने वाली SUV Scorpio Classic, Scorpio N, XUV three hundred A, XUV seven hundred की कीमतें बढ़ाई थी। कंपनी ने महिंद्रा थार की कीमतों में सबसे ज्यादा इक्यासी हजार रुपए तक का इजाफा किया था। अक्टूबर के दौरान सिर्फ महिंद्रा ही नहीं बल्कि होंडा, हुंडई और किया ने भी कीमतों में बढ़ोतरी की थी। होंडा ने जहां अमेज की कीमतों में सात हजार नौ सौ रुपए का इजाफा किया था, वहीं हुंडई की कारें सत्तावन हजार रुपए और किया की कारें पचास हजार रुपए तक महंगी हो गई थी। सिर्फ मिड क्लास कारें ही नहीं, लग्जरी कारें भी अगले साल से महंगी होने वाली हैं। जर्मन कार मेकर ऑडी ने अपने मॉडल रेंज में दो परसेंट मूल्य वृद्धि की घोषणा की है। वहीं मर्सिडीज बेंज इंडिया ने भी ये कहा है कि वो January से कीमतों में बढ़ोतरी करने के बारे में सोच रही है। अब जान लेते हैं कि कंपनियां कीमतों में इजाफा आखिर क्यों कर रही हैं, ये बड़ा सवाल है। तो इसके दो कारण हैं। पहला तो है दुर्गा पूजा, दशहरा और दिवाली जैसे त्योहार कंपनियों की बम्पर बिक्री इसमें होती है। इस साल बयालीस दिनों के त्योहारी सीजन में कंपनियों ने करीब अड़तीस लाख कारें बेची हैं। भारी डिमांड के बीच कार कंपनियां अपने मार्जिन को बेहतर बनाने का प्रयास कर रही हैं, कोशिश कर रही हैं। वहीं कीमतों में वृद्धि का एक और कारण है कच्चे माल की बढ़ती लागत। बीते एक साल में कॉपर, लेड, टीन और रबड़ की कीमतों में जोरदार इजाफा देखने को मिला है। कच्चे माल की बढ़ती कीमतों को अब कंपनियां अपने ग्राहकों को ट्रांसफर कर रही हैं। फिलहाल सभी कार कंपनियों ने एक January से कीमतों में इजाफा करने की यानी वृद्धि करने की घोषणा की है। वास्तविक कीमतों की घोषणा दिसंबर के आखिर तक की जाएगी। वहीं कई बार यह भी देखा गया है कि साल के आखिर में कीमतों में इजाफा होता ही है, कंपनियां सेल्स को बढ़ाने के लिए ऐसे इजाफे की घोषणा करती हैं। लेकिन जो भी हो, अगर आप नई कार खरीदना चाह रहे हैं तो दिसंबर में कुछ बड़े डिस्काउंट देखने को मिल सकते हैं।